कई बार क्या होता है कि हम अरबी का पत्ता तो लेके आते हैं, लेकिन बेसन लाना भूल जाते हैं और हमारे घर में भी बेसन नहीं होता है। तो आज हम आपको बिना बेसन के अरबी के पत्तों की सब्ज़ी बनाना बताएँगे और उसमें एक, एक ऐसा इंग्रेडिएंट्स मिक्स करेंगे जिसके वजह से एकदम कम तेल में हम इस सब्ज़ी को बनाएँगे, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। कई बार जब हम अरबी बनाते हैं तो इसको पानी में उबालते हैं, जिस वजह से हमारा ये चिपचिपा गीला सा हो जाता है। आज हम आपको अलग तरीका बताएंगे जिसे हम बिना बेसन के बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने अरबी के पत्तों को अच्छे धो के साफ कर लिया है। चने दाल और चावल को हमने पानी में भिगो दिया था, उसको धो के साफ करके एक अच्छा सा पेस्ट तैयार करेंगे बारीक सा। और मसाला तैयार करने के लिए लेंगे ढेर सारा लहसुन और इस यहाँ पे ले लेंगे पीला वाला सरसों और ये काला वाला सरसों भी। पीला वाला सरसों अच्छा कलर लाता है, एक क्रीमी टेक्सचर लाता है और काला सरसों एक बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है। और इसी के साथ ले लेंगे कोई सा भी खट्टा वाला अचार। अचार ज़्यादा नहीं डालेंगे। अचार इसलिए डालते हैं कि जो ये अरबी का पत्ता है ये खुजली करने लगता है खाने के बाद मुंह में। मसाला भी हमने तैयार कर लिया है और ये चावल और दाल का पेस्ट भी तैयार कर लिया है। स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड कर देते हैं। कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी डाल देते हैं, ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करेंगे। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। और लाल मिर्च डालने के बाद ये इस मसाले का पेस्ट हमने जो तैयार किया है सरसों का, उसमें से तीन चम्मच डाल देंगे। अब इनको मिक्स कर लेते हैं। इस दाल को हमने पीस के तैयार किया है, इस वजह से ये थोड़ा सा गीला है। अब इसको टाइट करने के लिए डाल देंगे गेहूं का आटा। और चावल इसमें डाले हैं तो गेहूं का आटा है वो चावल को कड़ा नहीं होने देगा। एक बहुत ही अच्छा सा बराबर सा बैलेंस करने के लिए आटा डाल लेंगे। मिक्स करने के बाद पत्ता को उल्टा करके रख लेंगे। उल्टा कर, उल्टा करके लगाते हैं तो अच्छे से हमारा ये मसाला लग पाता है। चारों तरफ अच्छे से बेसन को फैलाएंगे। और जैसे आपको इसे लगाना आता हो पत्ते को, हम तो इसी तरीके से लगाते हैं, तिरछा तिरछा करके, और फिर इसको तैयार कर लेंगे। अच्छे से लगाने के बाद बेसन अच्छे से लगाते हैं तो टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आता है। पहले किनारियों को मोड़ेंगे और किनारियों को मोड़ने के बाद इसको एक किनारी को पकड़ेंगे और उसी से रोल करते हुए एक टाइट सा इसको रोल करेंगे और बस इसको तैयार कर लेंगे। बेसन अच्छे से लगाते हैं तो इसका टेस्ट अच्छा आता है और ये पत्ता है वो टाइट हो जाता है। अब लेके एक पॉलीथीन बैग और इसी पॉलीथीन बैग में जितने सारे ये रोल करके हमने पत्ते तैयार किए हैं इनको डाल के और टाइट एकदम बांध देंगे ताकि इसमें पानी ना घुसे।
कई बार हम अरबी के पत्तों को उबालते हैं तो स्टीम करना पड़ता है, स्टैंड रखना पड़ता है, कभी ये चिपचिपे हो जाते हैं, कभी अलग हो जाए, बिखर जाते हैं, बेसन पानी में घुलने लगे, कुछ भी नहीं होगा आपका। अच्छे से इसको टाइट बाँध देंगे और बांधने के बाद बस इसको उबाल लेंगे। बिना जाली, बिना स्टैंड और बिना इसमें घुले मिले फ्रेश एकदम अच्छे तरीके से टाइट हमारा ये अरबी उबल के निकल जाएगा। इसको 10 मिनट के लिए इसी में उबलने के लिए छोड़ देते हैं। अरबी हमारा उबल रहा है तब तक इसका मसाला तैयार करते हैं। थोड़ा सा लौंग, इलायची और जीरा डाल के इसमें हींग ज़रूर डालेंगे क्योंकि अरबी में हींग ज़रूरी होता है। और प्याज दो बारीक काट लेंगे, उसको डाल के भून लेते हैं। प्याज भून जाएगा उसके बाद कुछ सूखे मसाले, धनिया है, लाल मिर्च का पाउडर है, हल्दी है और थोड़ा सा गरम मसाला है, सबको डाल देंगे। और डालने के बाद इनको भून लेते हैं। ये भी हमारे अच्छी तरह से भून गए हैं। अब जो हमने पेस्ट तैयार किया था सरसों के साथ और उसमें आम का अचार डाला हुआ था, उसको डाल के और बस इसको भून लेते हैं। सरसों का मसाला भूनने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, 10 से 15 मिनट धीमी आंच पे इसको अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए हमारा ये मसाला रेडी हो गया है। इसमें डाल देते हैं नमक और एक साइड भूनते रहेगा तब तक ये पानी हमारा उबल गया है, पानी कम हो गया है। अरबी को हम बाहर निकाल लेते हैं और निकाल के चेक कर लेते हैं ये कैसा तैयार हुआ है। ये जब अगर आप इसको छुएंगे तो ये टाइट हो जाएगा, इसका मतलब हमारा ये उबल के अच्छे से तैयार हो गया है, बेसन अच्छे से पक गया है, तभी टाइट होता है। अब इसके टुकड़े तैयार करेंगे जैसे आप पसंद करें, मोटा या पतला। हम बीच का टुकड़ा तैयार कर रहे हैं। देखिए अभी बहुत गर्म है, जल्दीबाजी में बनाना है। एक साइड हमारा मसाला भुन रहा है और दूसरी साइड ये अरबी भी हमारा उबल गया था। कुछ इस तरीके का पीस हमने तैयार किया है। अब एक कढ़ाई में तेल गरम किए हुए हैं और उसमें इसको डाल के फ्राई कर लेते हैं। तेल बहुत ही कम लगता है क्योंकि हमने इसमें चावल का इस्तेमाल किया है। चावल की वजह से ये ज़्यादा टाइट भी होंगे और तेल भी कम सोखेगा। बहुत कम तेल में हमारा ये अरबी बन के तैयार हो जाएगा। सबको फ्राई कर लिया है। इधर मसाला एकदम अच्छे से तेल छोड़ दिया है, भून के बहुत अच्छा कलर आ गया है। अब इसमें डाल देंगे पानी और पानी डाल के इसका ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। ग्रेवी जब अच्छे से उबल जाएगी, नमक हमने इसमें ऐड कर ही दिया है, उसके बाद जो अरबी को हमने फ्राई किया हुआ था पकौड़ों को, उसको डाल देंगे और डाल के बस दो मिनट के लिए उबलने देंगे। हमारा अरबी का ये सब्जी बन के तैयार हो गया है। इसी तरीके से एक बार ज़रूर आप इस रेसिपी को ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में हमें बताएं आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को।